फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की जो कॉल है वो show nahi ho rahi hai तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन की कॉल अगर show nahi ho rahi तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को एक बार ना रीस्टार्ट जरूर कर लेना है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन में आपके ना ये फाइल का ऐप होता है, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड आना है, इसमें आपको ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है, आपका ये पेज आएगा। इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। इस पेज में आपको नीचे की साइड स्टोरेज पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस के ठीक ऊपर आपको एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन है, इसके ठीक सामने भी आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपके कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है, ठीक है। आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा रीसेट का, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पे लेकर आएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो आपको अगले पेज में नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है रीसेट का, इसे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो call show nahi ho rahi hai प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।